माँ, अरे ओ माँ,
अरे क्या हुआ नरेश, क्या तू खाना भी चैन से नहीं खा सकता?
क्या ये खाना है माँ? सूखी चटनी और थोड़ा सा सलाद। क्या सब्जी नहीं बन सकती थी?
यह तो तू अपनी लाडली बहन से पूछ बेटा, आज खाना उसी ने बनाया है। सुधा के ये कहने पर नरेश अपनी छोटी बहन अंजलि को बुलाकर कहता है,
ये क्या है अंजलि, खाने में सब्जी रखना भूल गई क्या?
नहीं भैया, बनाना भूल गई। यूं क्यों नहीं कहती कि तुझसे सब्जी बनती ही नहीं है, हाथ दुखते हैं तेरे सब्जी बनाने में। कल को ससुराल जाएगी तो क्या वहां भी बिना सब्जी के खाना परोस देगी?
सुधर जा अंजलि, वरना ससुराल में बहुत पछताएगी।
सुधा और नरेश अंजलि को बहुत समझाते हैं कि खाने में सब्जी बनाने का आलस ना करे, पर वह उनकी सीख पर गौर ही नहीं करती। कुछ दिन बाद अंजलि की एक बड़े परिवार में शादी हो जाती है और अंजलि ने जो बात सपने में भी नहीं सोची थी वही होती है। अंजलि की सास आरती कहती है, अंजलि बहू, इस महीने रसोई बनाने की जिम्मेदारी तुम्हारी रहेगी। तेरी दोनों जेठानियां अन्नू और तन्नू घर के दूसरे काम संभालेंगी। जी माँ जी, मैं सबके लिए अच्छे अच्छे स्वादिष्ट पकवान बनाऊंगी। तो फिर खड़ी क्यों है बहू, जा रसोई की शोभा बढ़ा। सास के ये कहते ही अंजलि रसोई में आ जाती है और वहां आकर सोचने लगती है, आज मैं सबके लिए मटर पनीर और आलू वाली पूरियां बनाऊंगी। यही सोचकर अंजलि खाना बनाने की तैयारी में लग जाती है, मगर तभी उसकी जेठानी तन्नू आकर कहती है, अरे देवरानी जी, सब्जी में क्या बनाओगी? दीदी आ, मटर पनीर बनाऊंगी। यह सुनकर तनु हंसने लगती है। <laughs> बस मटर पनीर, हो सकता है तेरा यह मटर पनीर कोई खाए ही ना। पर क्यों दीदी? तभी अनु हाथ में एक कागज का टुकड़ा लिए पधारती है और उसे अंजलि को देते हुए कहती है, अंजलि मेरी नई नवेली देवरानी, इस घर में बहू की पसंद की सब्जी नहीं बनती है। तो किसकी पसंद की सब्जी बनती है दीदी? परिवार में दस मेंबर हैं और दस प्रकार की सब्जियां बनती हैं। ये लो लिस्ट और पढ़ लो आज कौन कौन सी दस सब्जियां बनेंगी। अंजलि झट से सब्जी की लिस्ट पढ़ती है और फिर जैसे ही वह पढ़ती है उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। वह चौंकते हुए अपनी जेठानी से कहती है, दीदी ये घर है या रेस्टोरेंट? दस प्रकार की सब्जियां तो किसी भी घर में नहीं बनती। पर इस घर में बनती है अंजलि, सब अपनी अपनी पसंद की सब्जी खाते हैं। क्या मुझे रोज इतनी ही सब्जियां बनानी पड़ेंगी दीदी? हाँ, वो तो बनानी ही पड़ेंगी देवरानी जी। अंजलि सब्जी की लिस्ट देखकर पूरी दस सब्जियां बनाती है और सब्जियां इतनी स्वादिष्ट बनती हैं कि सभी उंगलियां चाटते रह जाते हैं।
अंजलि का ससुर रमेश उसके खाने की तारीफ करते हुए कहता है,
वाह बहू, सब्जी तो बहुत ही स्वादिष्ट बनाई है, उंगलियां चाटने का मन करता है।
बहू तो सब्जी बनाने में एक्सपर्ट है जी, क्यों तन्नू वन्नू, है ना? अंजलि तो होटल से भी बढ़िया सब्जी बनाती है मम्मी जी। मैं तो कहूँ सब्जी हमेशा अंजलि से ही बनवानी चाहिए। हाँ, पता नहीं कैसे घर में ब्याह दी भैया ने, एक टाइम में दस दस सब्जियां सब्जियां धोते काटते छिलते मेरे तो हाथ दुखने लगे, और ये महारानी कह रही है कि रोज मैं ही सब्जी बनाऊं। मुझसे तो ये सात जन्म ना हो पाएगा। हाँ। अंजलि की सास ने उसे एक महीने तक रसोई बनाने का काम सौंपा था, मगर रोज रोज दस सब्जियां बनाने में तो हफ्ते भर में ही हार मान लेती है। हाय अम्मा, भैया और तूने पता नहीं कौन से जन्म की दुश्मनी का बदला लिया है। मुझे आपने किसी घर परिवार में नहीं, होटल में ब्याह दिया। यहाँ तो अब मैं एक पल न रुकने वाली। यही सोचकर अंजलि अपने भाई नरेश को अपने ससुराल बुलाती है।
क्या बात है अंजलि, ससुराल में कोई प्रॉब्लम है क्या?
भैया, मुझे कैसे प्यार में ब्याह दिया आपने। यहाँ तो एक टाइम में दस दस सब्जियां बनानी पड़ती हैं। मुझसे ये नहीं हो सकता, मुझे अपने घर जाना है बस।
अरे तू पगली है क्या? बस सब्जियां बनाने के लिए ससुराल छोड़ना सही है क्या? अरे समस्या का कोई हल भी तो ढूंढ सकती है।
ठीक है भैया, तुम यही चाहते हो तो कोशिश करके देखती हूँ। इस तरह अपने भाई के समझाने पर अंजलि मान जाती है और फिर कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं। एक दिन अंजलि अपनी जेठानी अन्नू और तन्नू से कहती है, जितना हम अपनी पसंद का ख्याल रखते हैं उतना ही हमें दूसरों की पसंद भी तो ख्याल रखना चाहिए ना। क्यों अन्नू दीदी, रखना चाहिए कि नहीं? हाँ, रखना तो चाहिए, पर हमारे ससुराल में तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सब अपनी अपनी पसंद का खाते हैं। एक दिन दूसरे की पसंद का भी खा लें तो भला क्या हर्ज है, आपस में प्यार ही बढ़ेगा इससे। खुलकर बोल देवरानी जी, आखिर तू कहना क्या चाहती है? यही कि रोज दस दस सब्जियों की जगह एक सब्जी भी तो बन सकती है घर में। यह तो इस घर में बिल्कुल नहीं चल सकता देवरानी जी, हम दोनों कोशिश करके देख चुकी हैं। यह सुनकर अंजलि जेठानियों को समझाते हुए कहती है, चल तो सकता है दीदी, पर आप साथ दे तो। आज तेरी बारी, कल मेरी बारी। हम बहू हैं या रसोईया? एक टाइम में दस दस सब्जियां बनाने में तो थक कर चूर हो जाती हैं और साथ सिंगार का भी मन नहीं करता। हाँ हाँ, ठीक कहती हो दीदी, इसीलिए हमें अंजलि का साथ जरूर देना चाहिए। यह कहकर वे दोनों अंजलि का साथ देने को तैयार हो जाती हैं और उसी दिन अंजलि सबके सामने एक सब्जी बनाकर रख देती है।
यह देख सब नाराज हो जाते हैं।
ये क्या बहू, आज एक ही सब्जी?
आज घर में एक टाइम में एक आदमी के पसंद की सब्जी बनेगी बाबूजी,
पर क्यों?
क्योंकि आज से मैं हड़ताल पर हूँ। जब तक आप एक दूसरे की पसंद की सब्जी खाना शुरू ना करेंगे, यह हड़ताल जारी रहेगी। यह सुनकर सब चौंक जाते हैं और अंजलि सबकी नजर में बुरी बन जाती है। कैसी कामचोर बहू है, पहले महीने में ही हार गई। अंजलि दस दस सब्जियां बनाने से हाथ खड़े कर देती है तो हार कर उसकी सास अन्नू और तन्नू से सब्जी बनवाने की कोशिश करती है, मगर वे भी अपने हाथ खड़े कर देती हैं। मम्मी जी बुरा मत मानना, हम भी अंजलि के साथ हड़ताल पर हैं, इसलिए एक सब्जी तो जब चाहो बनवा सकती हो मम्मी जी, पर दस दस हम ना बनाएंगी। इस तरह एक एक करके रमेश के घर की सभी बहुएं हड़ताल पर उतर आती हैं। उनकी हड़ताल के कारण में दस की जगह एक सब्जी खाने को मिलने लगती है। इससे रमेश और उसके बेटों का मूड खराब हो जाता है।
मुझे नहीं खानी ये सब्जी, ये मेरी पसंद की नहीं है। खा ले बेटा, खा ले, ये सब्जी मेरी पसंद की सब्जी है। आपकी पसंद की है तो आप ही खाइए डैडी।
रमेश बेटों का यह हाल देख उनकी माँ को उनकी पसंद की सब्जी बनाने की कहता है, मगर वह भी एक दो दिन में ही हाथ खड़े कर देती है। वह अपनी बहुओं के साथ हड़ताल पर उतर आती है। सुनो जी, घर में हर आदमी की पसंद की सब्जी रोज नहीं बना करती, इसीलिए एक दूसरे की पसंद की सब्जी खाना शुरू कर दो। हाँ बाबूजी, रोज एक मेंबर की पसंद की सब्जी बनेगी और सभी को वही खानी होगी। बाबूजी, इससे परिवार में एकता और प्यार बढ़ेगा और बहुत सारी बचत भी तो होगी। अपनी पत्नी और बहुओं की ये बातें सुनकर रमेश उनकी बातों में छिपी सच्चाई को समझ जाता है। वह समझ जाता है कि परिवार में एक की पसंद सबकी पसंद बने तभी प्यार और एकता बनी रहती है। इसीलिए खुशी खुशी उनकी बात मान लेता है और उसी दिन से घर में दस दस सब्जियां बनने का प्रचलन बंद हो जाता है। ये कहानी है दो सौतेली बहनों की। बड़ी बहन अनु, जो कि सांवली है, जिसको राहुल ने गोद लिया था। वहीं दूसरी और छोटी बहन मीनू, जो बहुत ही सुंदर और गोरी है, वह राहुल और मीरा की सगी बेटी थी। न जाने कहाँ से इसको उठा लाए, देखने में ही बदसूरत है। कोई भला इससे शादी क्यों करेगा? सारी उम्र मैं बिठा कर नहीं खिला पाऊंगी इसे। हाँ।
अरे तुम इसकी शादी की चिंता मत करो, मैंने अनु के लिए लड़का ढूंढ लिया है।
वैसे तो गरीब हैं, पर दिल से बहुत अमीर हैं। वो अभी अपनी पढ़ाई पूरी कर रहा है।
हाँ तो मेरी मीनू कवारी थोड़ी ना बैठी रहेगी। उसके लिए एक बहुत रईस खानदान से रिश्ता आया है। लड़का मीनू की सुंदरता पर लट्टू है लट्टू, और अब उसी से शादी करना चाहता है। राहुल और मीरा ने दोनों बेटियों की शादी कर दी। अन्नू के नसीब में कुछ खेत और टूटी फूटी झोपड़ी आई। वहीं दूसरी ओर मीनू के नसीब में आलीशान बंगला, नौकर चाकर आए।
मुझे माफ करना, तुम्हें इस टूटी झोपड़ी में रहना पड़ रहा है। मैं जल्दी ही अपनी पढ़ाई पूरी करके कहीं अच्छी जगह एक नौकरी खोज लूंगा।
आप बिल्कुल परेशान मत होइए, बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। मुझे बस आपका साथ चाहिए। ऐसे ही एक साल बीत जाता है। एक दिन अन्नू की तबीयत अचानक खराब हो जाती है। अमन भी घर पर नहीं होता है, तो वह धीरे धीरे चलकर पास वाले अस्पताल से खुद ही दवा लेने जाती है। तभी मीनू, जो कि कार से अपने पति अमित के साथ जा रही होती है, अन्नू को देखकर रुक जाती है और कहती है, दीदी आप यहाँ और इस हालत में, मुझे आपके लिए बहुत बुरा लग रहा है। मुझे देखिए, मेरा कार से आना जाना होता है, घर पर भी नौकर चाकर लगे हैं, ठाट से रहती हूँ। अच्छी बात है, तू हमेशा खुश रहे और क्या चाहिए। आज तुझे पूरे एक साल बाद देखा है, अब यहाँ तक आई हो तो घर तक तो चलो।
अरे तुम्हारा घर कहाँ? टूटी फूटी झोपड़ी है जहां बैठने की भी जगह नहीं। तुम्हें क्या लगता है हम लोग जमीन पर बैठेंगे?
हाँ दीदी, यह सही कह रहे हैं। हम लोग तो जमीन पर पैर भी कभी कभी रखते हैं और आप बैठने की बात कर रही हैं।
मीनू, इन भिखारियों से कोई नाता रखने की जरूरत नहीं है।
हाँ जी, किसको पड़ी है जो इनसे नाता रखे। दीदी, आपने मेरी और इनकी बहुत बेइज्जती की है, दोबारा अपना चेहरा मत दिखाना। हाँ। इतना कहकर अमित और मीनू चले जाते हैं। अन्नू की आंखें भर आती हैं और कहीं दूर खड़ा अमन यह सब देख रहा होता है। दोनों खामोशी पकड़े घर चले आते हैं।
मुझे माफ कर देना अनु, मेरी वजह से तुम्हें यह सब सुनना पड़ा, पर अब से ऐसा नहीं होगा। मुझे एक अच्छे पद पर नौकरी मिल गई है।
अनु खुशी खुशी अमन के गले लग जाती है और रोने लगती है और कहती है, आज से हमारे बुरे दिन खत्म हुए और एक अच्छे समय की शुरुआत होगी। कुछ ही महीनों में अमन अपना घर भी बनवा लेता है और एक छोटी कार भी खरीद लेता है।
अनु, आज मैं बहुत खुश हूँ। तुम्हें अपना एक अच्छा घर देने का मेरा सपना पूरा हो गया।
हाँ, अब हम गरीब नहीं हैं। धीरे धीरे दो साल पूरे हो गए। मीनू और अन्नू दोनों पेट से हैं। अमित और उसकी माँ मीनू का बहुत ध्यान रखते। इधर अमन ने भी कोई कमी नहीं छोड़ी। घर के काम के लिए अमन ने नौकर लगा लिया, जिससे अनु पूरी तरह से आराम कर सके।
कुछ महीने बीत जाने के बाद दोनों बहनों का डिलीवरी का समय आ गया। अमन अन्नू को शहर के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में लेकर गया। वहीं अमित भी मीनू को उसी प्राइवेट हॉस्पिटल में लेकर आया जहां अन्नू थी। दोनों बहनों को जुड़वा बच्चे पैदा हुए। अन्नू के दो लड़के हुए जो कि रंग रूप में बहुत ही गोरे और सुंदर थे। वहीं दूसरी ओर जोर जोर से चिल्लाने की आवाज आ रही थी। अन्नू ने देखा कि उसकी बहन मीनू अकेले कमरे में फूट फूट कर रो रही है।
क्या हुआ मीनू, तू रो क्यों रही है?
<laughs> दीदी, मुझे मेरी सास और मेरे पति अब जीने नहीं देंगे, या तो मुझे घर से ही बाहर निकाल देंगे।
पर मीनू, ऐसा क्या हो गया? तेरे पति तो तुझे बहुत प्यार करते हैं ना?
हाँ, पर दीदी मेरे पति और सास को बेटा चाहिए था। मुझे तो दो बेटियां हुई हैं और दोनों का रंग भी सांवला है। मेरी सास ने मुझसे साफ कहा था, अगर बेटा नहीं हुआ तो तुम्हें तुम्हारे मायके भेज देंगे। तुम ही बताओ दीदी, <laughs> मैं क्या करूं? अनु कुछ देर अमन से बात करती है और कहती है,
मीनू, मेरे दो लड़के हुए हैं और दोनों ही बहुत सुंदर हैं। तू एक काम कर, मेरा एक बेटा ले ले और मुझे अपनी एक बेटी दे दे। और वैसे भी अमन को एक बेटी चाहिए थी, वो इसे बहुत प्यार करेंगे।
दीदी, मैंने आपके साथ इतना बुरा व्यवहार किया और आप इतना बड़ा बलिदान देने को तैयार हैं।
देख मीनू, ऐसा करने से तेरी सास और पति को एक बेटा मिल जाएगा और तेरी एक औलाद तेरे पास भी रहेगी और वह लोग तुम्हें घर से भी नहीं निकालेंगे।
ठीक है दीदी, मैं आपका यह एहसान कभी नहीं भूलूंगी। अमन और अन्नू अपना एक बेटा मीनू को दे देते हैं और उसकी एक बेटी गोद ले लेते हैं। अमन बेटी को देखकर बहुत खुश था। कुछ ही देर में मीनू की सास और अमित वहां आ जाते हैं। सास बोली, मेरे पोते की शकल दिखा दो। दोनों ने सबसे पहले बेटे को देखा और बारी बारी गोद लिया।
मुझे जुड़वा बच्चे हुए हैं और यह बेटी भी हमारी ही है।
क्या सच में? पर ये इतनी सांवली क्यों है?
जैसे भी हैं पर हैं तो हमारे ही बच्चे ना।
हाँ सही कहा तुमने। पर एक बात बताओ, तुम्हारी बहन यहां क्या कर रही है?
दीदी को भी दो जुड़वा बच्चे हुए हैं।
पक्का फिर तो दोनों सांवली लड़की हुई होगी।
नहीं नहीं, दीदी के एक बेटा और एक बेटी हुई है, दोनों ही बहुत सुंदर हैं। सुनिए, अब हमें दीदी से सारे गिले शिकवे मिटा लेने चाहिए।
ठीक है, जैसा तुम कहो।
आज मैं बहुत खुश हूँ, जो तुम कहोगी वही होगा।
अमित और उसकी माँ बेटे को गोद लेकर कमरे से बाहर चले जाते हैं। मीनू हाथ जोड़कर अनु से माफी मांगती है और बोलती है,
दीदी, आप अपने बेटे से मिलने कभी भी घर आ सकती हो। ठीक है मीनू, पर तू मेरे बेटे को अच्छे संस्कार देना, उसे छोटा बड़ा, अमीर गरीब, सही गलत और अच्छा बुरा सब सिखाना।
हाँ, अनु ठीक कह रही है। चाहे गरीब हों या अमीर, वो दोनों की इज्जत करें और हमेशा खुश रहें।
मीनू शर्मिंदगी से अपना सिर झुका लेती है और उससे अपनी गलती पर पछतावा होता है।